हेलो दोस्तों, साथ आप सही के मेरे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में दो पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। जितने भी फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर वाले बच्चे हैं, आपका Passing Criteria कितना है, एक सब्जेक्ट में पास होने के लिए आपको कितने नंबर चाहिए और नेक्स्ट ईयर में प्रमोट होने के लिए आपको कितने सब्जेक्ट में पास होना पड़ेगा। और एक और चीज़ बता दूंगा कि दोस्तों, जब आपका रिजल्ट आता है तो रिजल्ट में आपको ग्रेड के अकॉर्डिंग नंबर दिए जाते हैं, जैसे ए प्लस दे दिया, बी प्लस दे दिया, सी दे दिया, डी दे दिया। अब जिसको दोस्तों एफ मिलता है तो उसके जीरो नंबर आ जाते हैं। तो बच्चे पूछते हैं कि सर मेरे को जीरो नंबर क्यों दिए हैं, मेरे को फेल किया गया है बट जीरो क्यों दिए गए हैं। तो ये चीज़ आपको इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। और दूसरा पॉइंट है आपका कि आपको अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपकी फर्स्ट सेमेस्टर में बैक ईयर रह गई, सेकंड सेमेस्टर में रह गई, या फोर्थ सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, किसी भी सेमेस्टर में बैक ईयर रह गई और आपने अपना सिक्स्थ सेमेस्टर क्लियर कर लिया, सिक्स्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम दे दिए हैं, तो आपको कितना टाइम दिया जाएगा जो बैक ईयर वाला सब्जेक्ट है उसे क्लियर करने के लिए, कितनी बार आप लोग बैक ईयर वाला एग्ज़ाम दे सकते हो, कितने साल में आपको अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी है। तो ये चीज़ मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो वैसे तो दोस्तों ये वीडियो सभी बच्चों के लिए, फर्स्ट से लेकर सिक्स्थ सेमेस्टर वाले बच्चों के लिए, वैसे मैंने यहाँ पे फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ लिखा है, बट ये वीडियो सभी बच्चों के लिए, ठीक है। तो पहले बता देता हूँ कि आपका Passing Criteria कितना है। Passing Criteria के ऊपर बात कर लेते हैं। अब जैसे मान लीजिए अभी आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हो, किसी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे के आए हो एक सब्जेक्ट का, तो उस एक सब्जेक्ट में आपको पास होने के लिए चालीस परसेंट नंबर चाहिए। जैसे मान लीजिए आपका जो पेपर है वो सौ नंबर का आया, सौ में से आपको चालीस नंबर लाने हैं पास होने के लिए, तभी आपको पास किया जाएगा। चालीस नंबर हर हाल में आपको लाने ही लाने हैं, यानी फोर्टी परसेंट नंबर, ठीक है। अगर पिचहत्तर नंबर का पेपर आया है तो आपको तीस नंबर चाहिए ही चाहिए पास होने के लिए, ठीक है। तो फोर्टी परसेंट नंबर आपको लाने ही लाने हैं पास होने के लिए, चालीस परसेंट नंबर आपको चाहिए ही चाहिए, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे हों, चाहे थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चे हों, चाहे फिफ्थ सेमेस्टर वाले बच्चे हों। फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों के लिए क्या है कि उनके इंटरनल असेसमेंट भी शुरू हो गए हैं, तो इंटरनल असेसमेंट में चालीस परसेंट नंबर अलग से और थ्योरी पेपर में चालीस परसेंट नंबर अलग से आपको चाहिए पर सब्जेक्ट में पास होने के लिए, ठीक है। तो ये तो दोस्तों आपका Passing Criteria हो गया, चालीस परसेंट नंबर आपको एक सब्जेक्ट में पास होने के लिए लाने ही लाने हैं। अब बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट की कि आपको नेक्स्ट ईयर में प्रमोट होने के लिए कितने सब्जेक्ट में पास होना पड़ेगा, नेक्स्ट ईयर में जाने के लिए कितने सब्जेक्ट में आपको पास होना पड़ेगा। तो ये रूल सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों पर लागू होगा, क्योंकि यही बच्चे नेक्स्ट ईयर में जाएंगे, फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में। थर्ड ईयर वाले बच्चे पास आउट हो जाएंगे सिक्स्थ सेमेस्टर के एग्जाम देने के बाद में। तो ये रूल सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों के लिए। तो आपको मैं एक नोटिस के द्वारा समझा देता हूँ, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिस निकाला गया है कि आपको नेक्स्ट ईयर में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा। तो नोटिस देख लो क्या लिखा हुआ है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये रहा वो नोटिस जिसमें बताया गया है कि आपको फर्स्ट ईयर में 50 परसेंट सब्जेक्ट में पास होना पड़ेगा, ठीक है। आपके 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर होने चाहिए। जैसे मान लीजिए आपके फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर है, और फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर को लगा के आपके पास चौदह सब्जेक्ट हैं। चौदह में से सात सब्जेक्ट में आपको पास होना है, तभी आपको नेक्स्ट ईयर में प्रमोट किया जाएगा। यानी कि 50 परसेंट सब्जेक्ट आपके क्लियर होने चाहिए फर्स्ट ईयर में, तब आप लोग सेकंड ईयर में आओगे, तब आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन एडमिशन सेकंड ईयर में ले सकते हो। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है, आपके 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर होने चाहिए। फर्स्ट सेमेस्टर में सात सब्जेक्ट हैं, सेकंड सेमेस्टर में भी सात सब्जेक्ट हैं। अगर आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर में सात सब्जेक्ट में पास हो और सेकंड सेमेस्टर के आपने एग्ज़ाम नहीं दिए, तब भी आप लोगों को सेकंड ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा, सेकंड ईयर में एडमिशन दे दिया जाएगा। रूल यही है कि आपको 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर करने हैं। अब जैसे मान लीजिए फर्स्ट सेमेस्टर में आपके चार सब्जेक्ट क्लियर हैं और सेकंड सेमेस्टर में आपके तीन सब्जेक्ट क्लियर हैं, तब भी आपको सेकंड ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा। 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर करना कंपलसरी है सभी बच्चों को, तभी आपको नेक्स्ट ईयर में प्रमोट किया जाएगा। अगर 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर नहीं है तो आपको फिर से फर्स्ट ईयर रिपीट करना पड़ेगा। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। जिस सब्जेक्ट में बैक ईयर है वही सब्जेक्ट के एग्ज़ाम आपको फिर से देने होंगे। तो यही रूल सेम सेकेंड ईयर पे लागू होता है कि आपको 50 परसेंट सब्जेक्ट सेकेंड ईयर में भी क्लियर करने हैं, तभी आपको थर्ड ईयर में प्रमोशन दिया जाएगा, पास किया जाएगा, एडमिशन दिया जाएगा थर्ड ईयर में, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर लगा के आपके 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर होने चाहिए, तभी आपको थर्ड ईयर में प्रमोशन दिया जाएगा, आपको थर्ड ईयर में एडमिशन दिया जाएगा 50 परसेंट सब्जेक्ट क्लियर होने के बाद में। तो I hope दोस्तों ये भी आपका डाउट क्लियर हो गया। अब दोस्तों दोस्तों ग्रेड की अकॉर्डिंग बता देता हूँ कि काफ़ी सारे बच्चों को कन्फ्यूजन रहती है कि जैसा कि उनका रिजल्ट आया, अब रिजल्ट आने के बाद में बच्चों को जीरो देते हैं ग्रेड में, ठीक है। जैसे वहाँ पे लिखा होता है रिजल्ट में जीरो, तो बच्चे सोचते हैं कि मेरे को जीरो क्यों दिया है। तो दोस्तों एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि आपको ग्रेड के अकॉर्डिंग मार्क्स दिए जाते हैं। अब जिसके मार्क्स एक से लेकर उनतालीस के बीच में आए हैं तो उसको जीरो ही ग्रेड दी जाएगी। यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर किसी बच्चे को डी ग्रेड मिली है तो ये बच्चा पास है, ठीक है। अगर किसी बच्चे को एक सब्जेक्ट में डी ग्रेड दिखा रहा है तो इसके चार ग्रेड्स हैं, तो ये बच्चा पास है। तो मान लीजिए इस बच्चे के 40 से लेके उनचास के बीच में नंबर आए हैं, ठीक है, तो ये बच्चा पास है। और फेल कब हो गए आप लोग और जीरो नंबर आपको कब मिलेंगे, एक से लेके उनतालीस के बीच में कितने भी नंबर आपके आए हैं तो आपको जीरो ही दिया जाएगा। तो ये ग्रेड के अकॉर्डिंग आपको अब नंबर दिए जाते हैं। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी, ठीक है। एक से लेके उनतालीस के बीच में नंबर आएंगे तो आपको फेल किया जाएगा और जीरो मार्क्स ही दिए जाएंगे, जीरो ग्रेड ही आपको दी जाएगी। ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब जैसे आपको सी ग्रेड मिली है तो आपके जो नंबर हैं पचास से लेके उनसठ के बीच में आए हैं, ठीक है। पाँच ग्रेड आपको यहाँ पे दे दी जाएगी, तो इसी हिसाब से आपको ग्रेड के अकॉर्डिंग मार्क्स मिलते हैं। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट या दिक्कत है तो आप लोग मेरे को Instagram पे मैसेज कर देना, लिंक Video के डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा, आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई हैं। अब बात कर लेते हैं आखिरी लास्ट पॉइंट की कि आपको Graduation कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम दिया जाएगा। अब जैसे मान लीजिए आपके जो एग्ज़ाम है सिक्स्थ सेमेस्टर के, ये मई जून में करवाए जाएंगे। मई जून में सिक्स्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम हो गए और आप लोग सिक्स्थ सेमेस्टर में क्लियर हो गए, आपके सभी सब्जेक्ट क्लियर हो गए, पास हो गए सिक्स्थ सेमेस्टर में। और फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर पीछे किसी भी सेमेस्टर में बैक ईयर रह गई है तो आपको कितना टाइम मिलेगा? तो दोस्तों पाँच साल, ठीक है, पाँच साल का आपको टाइम दिया जाता है। यानी तीन साल की आपकी Graduation हो गई और दो साल आपको एक्स्ट्रा दिए जाते हैं अपनी बैक ईयर कंप्लीट करने के लिए। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना। अगर कोई भी बच्चा है, अगर बैक ईयर है और सिक्स्थ सेमेस्टर क्लियर हो चुकी है तो आपको दो चांस और मिलेंगे, ठीक है। दो साल टाइम आपको दिया जाएगा आपको अपनी Graduation कंप्लीट करने के लिए। अगर पाँच साल में कंप्लीट नहीं करोगे आपको फिर से फर्स्ट ईयर से, फर्स्ट सेमेस्टर से अपनी स्टडी शुरू करनी पड़ेगी। तो ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का रूल है, आपको पाँच साल के अंदर अपनी Graduation कंप्लीट करनी है। सिक्स्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम दे दोगे, सिक्स्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम देने के बाद में अगर सिक्स्थ सेमेस्टर में बैक ईयर है आपको दो चांस मिलेंगे। अगर फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकंड सेमेस्टर में आपकी बैक ईयर है तब भी आपको दो चांस दिए जाएंगे। यानी पाँच साल के अंदर आपको अपनी Graduation कंप्लीट करनी है। सिक्स्थ सेमेस्टर जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाता है उसके दो साल बाद तक आप लोग दो बार एग्ज़ाम दे सकते हो। तो ये चीज़ आपकी I hope clear हो गई होगी, ठीक है। तो अगर फिर भी कोई डाउट या दिक्कत है तो आप लोग मेरे को Instagram पर मैसेज कर देना, लिंक Video डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा। Video हेल्पफुल लगी हो लाइक करना और शेयर कर देना।